घुलो फ्रेंट्स इल्led कल मैशीं ड्रॉइंग की वीडियो में आपका एक बार स्वागत है जैसा कि आप जानते हें कि इस वीडियो सिर् 뭐 इलेक्ट्री कल मिशीं ड्रॉइंग से जुड़े सारे टॉपिस को से करके cover कर रहे हैं तो अभी हम light and fan circuits को पड़ रहे हैं तो जो next question है हमारा वो है schematic diagram wiring diagram and single line diagram हमें बनानी है looping system of wiring यूज़ करके क्या control करना है दो lights और एक fan को उनके individual switch के दवारा switches और जो fan का regulator है वो एक ही switch board में लगा है और fan और light जो है वो अलग अलग जगा पे located हैं तो सबसे पहले हम इसका wiring diagram देखते हैं तो यह हमारा wiring diagram है तो wiring diagram में सबसे पहले आपने एक switch board बनाना है एक lamp बनाना है दूसरा lamp बनाना है और fan बना दाना है तो सबसे पहले आप phase को लेके आएंगे phase को लाके आप switch के साथ connect कर देंगे जो सबसे पहला switch होगा उसके साथ connect कर देंगे क्योंकि यह looping in system है तो looping system में जो हमारे phase होते हैं वो वहां से ही tapping अगले switch को दे जाती है तो पहले phase switch से आपने phase जो है अगले switch को connect करना है और उससे next अगले वाले switch को आपने phase connect कर देना है तो तीनो switches पे आपके phase available है अब इन switches का output पे phase यहाँ पर आ जाएगा अगर switch को हम operate क करेंगे तो phases यहाँ पर available हो जाएंगे यह जो switch है यह है हमारा light number 2 के लिए तो यहाँ से line number 2 को आपने connect करना है L2 को phase connect कर दिया ऐसे ही जो यह switch है आपका third वाला यह आपने L1 को connect करना है और जो बीच वाला सुच है वो आपका fan को जाएगा लेकिन regulator के थुरू होके जाएगा तो switch switch का output यहाँ पर और यह fan को आएगा और fan से आपने एक output निकालनी जो की phase ही होगा यह fan को चला जाएगा तो इसी तरह इस तरह से lamp 1, lamp 2 और fan पे आपके phase आ चुके हैं अब करते हैं इनके neutral की बात तो neutral जो है सबसे नजदीक वाले load को जो L1 सबसे नजदीक है L1 पे connect कर द होते हैं लोड से ही neutral आगे से आगे connect होगा और phase switches से connect होगा तो phase तो हम connect कर चुके हैं तो neutral जो है वो यहाँ से हमें tapping लेनी है next load के लिए तो next load है हमारा fan तो fan को neutral आ गया और fan के neutral से आपने tapping लेके अगले वाले load को connect कर देना है जो की L2 है तीनों जो हमारे load है L1, L2 और fan इन प neutral भी आ चुगा तो यह है इसका wiring diagram अब देखते हैं हम इसका schematic diagram तो यह इसका schematic diagram है schematic diagram क्योंकि यह 220 का circuit है domestic circuit है तो इसमें एक phase होगा और एक neutral होगा तो सबसे पहले हम L1 की बात करते हैं तो phase, phase जो है switch को connect किया गया, switch का output, lamp को और lamp का output जो है neutral के साथ connect हो जाएगा, ऐसे ही lamp 2 मे इसी तरह phase जो है वो switch पे आएगा, switch का output है वो lamp को connect होगा और lamp जो है neutral से connect हो जाएगा, ऐसे ही अगर हम fan की बात करें तो switch, switch के बाद regulator, regulator के बाद fan और fan का output है दूसरी side का, वो neutral पे connect हो जाएगा, तो यह schematic diagram होगे, अब हम इसका देखते हैं, single line diagram, single line diagram में सबसे पहले हमारा ब तो switch board के अंदर आपने तीन switches दिखाने है, one, two, three, यह तीन switches हो जाएगे, इन switches को किसी line से, किसी wire से आपने connect नहीं करना है, साथ में इसमें क्या रहेगा, एक regulator भी है, तो यहाँ पे आप switch number two क्योंकि regulator के साथ connected है, switch number two के उपर आप regulator दिखा देंगे, एक छोटा सा symbol regulator का दिख जा रही है, तो conduit जो है, वो L1 पे चला गया, L1 सबसे पहले, उसके बाद fan है, तो conduit fan पे आ गया, और उसके बाद conduit जो है, वो L2 पे आ गया, तो अब हम wire count करते हैं, तो one, two, three, four, तो यहाँ पे आपने चार cut लगाने है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे चार wire जा रही है, ठीक है, पीछे, इस switchboard के पीछे कितनी wire थी, दो ही wire थी, phase और neutral, तो यहाँ पे दो cut हो जाएंगे, अब switchboard से lamp one के बीच में कितनी wire जा रही है, one, two, three, four, यहाँ पे चार cut, one, two, three, four, then, lamp one को कितनी wire आ रही है, एक phase और दो neutral, तो तीन wire हो जाएंगी, तो यहाँ पर भी आप, one, two, three, ऐसे तीन cut लगा देंगे, इसी तरह आगे जो lamp से fan के बीच में conductor है, उसमें one, two, three, तो तीन cut आ जाएंगे, नीचे जो fan को जा रहा है, उसमें again तीन wire है, one, two, three, तो यहाँ पर भी तीन cut दिखा देंगे आप, यह जो cut आपने दिखाने है, यह एक ही level पे दिखाने है next fan से जो lamp two को जा रहा है, वहाँ पे सिर्फ दो ही wire रह जाती है, तो यहाँ पे one and two, दो ही cut जो है, यहाँ दिखाये जगे हैं, तो यह हो जाएगा आपका single line diagram, तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़रूर लाइक करी और further वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करके रखिए, सारे के सारे topic हम electrical machine drawing के इस video series में complete करने वाले हैं, आप बिल्कुल भी चिंता ना करिए, बस चल्दी अगले video में मिलते हैं, thank you, thanks for watching, keep learning, keep growing.